हेलो गाइज, वेल्कम बैक ओन मैं यूट्यूब चैनल एंटी नेट क्लासेज इन दिस इस निकिता राजबुद स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे एंटी नेट क्लासेज यूट्यूब चैनल पर जहां पर मैं आपको एंटी नेट इग्जाम से रिलेटीड उससे रिलेटिड वेकिंसी एंड मोस्ट इंपोरेंट अपडेट्स के बारे में यहां वीडियो लेकर आती हूं तो अगर आप नई है मेरे इस चैनल पर तो आप इस चैनल को सस्क्राइब कर बैल आइकन प्रेस कर लीजे जिससे मेरे वीडियो का जो भी नया नोटिफिकेश से तो यह है नोटिफिकेशन जो कि आपका नुजोन को अपडेट किया गया है पब्लिक नोटिस में ली यह जो सब्जेक्ट है कॉमन यूनिवर्सिटी एंटरंस टैग सी यू एटी पीजी तूथाउजन ट्वेंटिटी तू से रिलेटिड है जिसमें की है दा जो दिन एडिश्नल किया गया है एक बंजिंग्लिस्ट में जिसमें की आपके फोर यूनिवर्सिटी में को अड़ किया गया एप तो यह जो यूनिवर्सिटी है यह हैं पर जो आपको कर मैं Kit Sethैके निर्वान से रिलेट़ अपडेट यहाँ पर दी गई है कि दा बंचिंग लिस्ट औफ प्रोग्राम फर दिनु युणिवस्टी इस मैं शो बंच एड की गई है फोल इसकी लिस्ट आप पाटििसिपेटिंग यूनिवस्टीज से के लिस्ट में देख सकते हैं And please check the eligibility from the original bunching list and the additional bunching list as 9-6-2022 where the change is highlighted in green color. So, जो अपडेट किया गया है तो ये आपका green color में highlighted किया गया है. जो अपडेटेट देट है वो है आपर 9-June-2022. And red and green के according लिए आप देख सकते हैं. And fifth point है कि जवारला नहरी उनिवरस्टी is optioning for a separate paper code. PGQ-P79 for the development labor studies which has earlier mapped in PGQ-P20 the applicant who had applied for the paper code for JNU may do the correction when the correction window is open. So, ये देखिए important है fifth point कि अभी जो paper था जो development of the labor study जो mention किया गया था वो इस code से था लेकिन अब जो है updated map करके, पहले जो था वो इससे था updated करके इस प्रकार कर दिया गया है. तो जब भी correction window open हो तो वहां से आप change कर सकते हैं. तो इस प्रकार की update दी गई है. तो जो भी candidates UAT form फिल कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही important update है. तो इसी तरह की update पाने के लिए बने रही है हमारे साथ. Thank you so much.